प्राइस बहुत बड़ा डिसाइडिंग फैक्टर होता है। Tab A9 plus eight GB RAM and one twenty eight GB storage के साथ वाईफाई मॉडल लगभग सोलह से सत्रह हजार का मिल जाता है और Xiaomi Pad 6 six GB RAM and one twenty eight GB storage लगभग चौबीस से पच्चीस हजार का मिल जाता है। और मैंने ये प्राइस दोनों के करंट ऑफर्स लगाकर बताई है। तो यहाँ प्राइस का clear advantage Samsung Tab A9 Plus के पास है। इसका 5G model भी 20 से इक्कीस हजार का मिल जाता है। स्टोरेज की बात बस यहीं खत्म नहीं होती। अगर किसी को SD कार्ड यूज करना है तो सैमसंग में 1 टीबी तक का स्टोरेज बढ़ा सकते हैं। वहीं पैड 6 में स्टोरेज बढ़ाने का ऑप्शन नहीं है। पैड 6 में स्टोरेज टाइप फास्ट है, तो जो हैवी टास्क होंगे डेली यूज में वो यहाँ थोड़े फास्ट रहेंगे और नॉर्मल यूज में भी वो नोटिस होंगे। ये मेनली उन लोगों के लिए ज्यादा मैटर करता है जिन्हें टैब फास्ट चाहिए, और जिन्हें स्टोरेज ज्यादा चाहिए उनके लिए सैमसंग का स्टोरेज टाइप इस प्राइस पर अच्छा है। बिल्ड क्वालिटी में पैड 6 सैमसंग के Tab A9 Plus से ज्यादा स्ट्रॉन्ग फील होता है। Tab A9 Plus में ये पार्ट प्लास्टिक का है, जबकि पैड 6 में ऐसा नहीं है। दोनों की डिस्प्ले की साइड प्लास्टिक फ्रेम में है और इसके ऊपर मेटल फ्रेम है। लुक वाइज भी पैड 6 ही बेटर है, तो डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी के पॉइंट से पैड 6 ज्यादा अच्छा लगता है। डिजाइन से रिलेटेड दोनों ही टैब में फिंगरप्रिंट अनलॉक नहीं है। यहाँ Tab A9 Plus के पास एक बड़ा एडवांटेज है कि इसमें हेडफोन जैक मिल जाता है और ये कुछ लोगों के लिए आज की डेट में भी बहुत इंपॉर्टेंट है। एक और बात, Tab A9 Plus के पास बड़ा पॉजिटिव पॉइंट ये है कि इसमें 5G मॉडल मिलता है, जो कि ये मेरे पास है और इसमें 5G नेटवर्क अच्छा रहता है। फिलहाल इसमें सिम नहीं है, नहीं तो इंडोर में 4G और आउटडोर में 5G इसमें अच्छा चलता है। वहीं पैड 6 सिर्फ वाईफाई मॉडल में आता है। अब अगर कोई टैब को क्लास में यूज करना चाहे या कहीं भी जहाँ वाईफाई फैसिलिटी नहीं है और आपको इंटरनेट से रिलेटेड कुछ भी करना हो, तो Tab A9 Plus का ये 5G मॉडल बेस्ट ऑप्शन है। पैड 6 को या तो फोन के हॉटस्पॉट से कनेक्ट करो या फिर सिर्फ फोन ही यूज करो। ऐसी कंडीशन में तो सिर्फ यही ऑप्शन रहेगा। अगर आप वो लोग हैं जो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस फ्री में यूज करना चाहते हैं तो Tab A9 Plus के ब्राउजर में डेस्कटॉप मोड में ऑफिस ऑनलाइन लॉगिन करके यूज किया जा सकता है। अगर 5G मॉडल बाय करें तो ऑफिस से रिलेटेड माइक्रोसॉफ्ट वर्ड हो, एक्सेल हो या पावर पॉइंट हो, फुल फ्लेज्ड यूज किए जा सकते हैं। और ये ऑनलाइन वर्जन यूज करने के लिए इंटरनेट जरूरी है। यहाँ ऑफिस यूज करना बहुत ज्यादा कंफर्टेबल तो नहीं होगा क्योंकि डिस्प्ले छोटी है एंड ये प्रोसेसर भी इतना पावरफुल नहीं है कि हैवी फाइल्स भी एक्सेल में फास्ट ओपन कर पाए और इजीली फॉर्मूला लगा के कोड बना लो। टेक्निकली पैड 6 के डिस्प्ले Tab A9 Plus से बेटर है और रियल लाइफ में भी यहाँ डिफरेंस देखने को मिलता है। Tab A9 Plus HDR content को सपोर्ट नहीं करता और Pad 6 HDR के साथ नेटफ्लिक्स पर भी डॉल्बी विजन को भी सपोर्ट करता है। तो यहाँ Pad 6 क्लियर विनर है। लेकिन Tab A9 Plus की डिस्प्ले क्वालिटी प्राइस पॉइंट के हिसाब से बहुत अच्छी है और सिर्फ सोलह से सत्रह हजार रुपए में मिल जाएगी।
दोनों ही टैब में क्वाड स्पीकर्स हैं एंड डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट। आप साउंड खुद सुनिए, मुझे पर्सनली पैड सिक्स की साउंड बेटर लगी, ये लाउड है एंड बेस भी A9 Plus से बेटर है। लेकिन headphone jack tab A9 Plus को बराबर कर देता है उनके लिए जो हेडफोन यूज करते हैं। वायरलेसली तो दोनों सेम रहेंगे। पैड सिक्स परफॉर्मेंस के मैटर में क्लियर विनर है, यहाँ कोई कंपटीशन नहीं। यहाँ स्नैपड्रैगन 870 690 से बहुत अच्छा है, गेमर्स के लिए क्लियर विनर पैड सिक्स है। और सिर्फ गेमर्स के लिए ही नहीं, डे टू डे यूज के लिए भी ये फास्ट रहेगा। साथ में रैम भी L P D D R five है and storage type U F S three point one. यहाँ ये आपको डिसाइड करना है कि आपको ये जो स्पीड का डिफरेंस है नौ से दस हजार रुपए एक्स्ट्रा पे करने लायक है। यहाँ नौ से दस हजार में डिस्प्ले और साउंड भी बेटर मिलेंगे। लेकिन यहाँ ये भी सोचना जरूरी है कि हमारा यूज केस कैसा है, ज्यादा गेमिंग एंड कंटेंट वॉचिंग या फिर स्टडी एंड प्रोडक्टिविटी। अगर स्टडी एंड प्रोडक्टिविटी है तो प्राइस पॉइंट के हिसाब से टैब A9 Plus बेटर है, क्योंकि यहाँ बेटर सॉफ्टवेयर है, बेटर नोट ऐप है एंड डेस्क मोड प्रोडक्टिविटी। ऐसा नहीं है कि पैड सिक्स में नोट ऐप नहीं है, लेकिन जो फीचर सैमसंग प्रोवाइड करता है वो Xiaomi नहीं करता। यहाँ एक और पॉइंट आता है कि जब पच्चीस हजार स्पेंड करने हैं तो एस पेन के साथ सैमसंग का टैब एस नाइन एफ ई तीस हजार तक मिल जाएगा, या फिर लॉन्ग टर्म यूज के लिए तो पैंतीस हजार में आईपैड टेन भी मिल जाता है, जिसके लिए थर्ड पार्टी पेन भी बहुत अच्छे और सस्ते भी मिल जाते हैं। टैब A9 Plus की बैटरी लाइफ बहुत सही है क्योंकि इसका प्रोसेसर इतना पावर हंग्री नहीं है, और पैड सिक्स की भी बैटरी लाइफ अच्छी है क्योंकि वहाँ बैटरी कैपेसिटी ज्यादा है। लेकिन पैड सिक्स फास्ट चार्ज होता है और एडेप्टर के साथ आता है। A9 के लिए अडेप्टर हजार रुपए का एक्स्ट्रा लेना पड़ेगा, लेकिन अडेप्टर की प्राइस ऐड करें तो टैब A9 Plus सात से आठ हजार सस्ता है। अब वही पॉइंट आ जाता है जैसे लोग कमेंट करते हैं कि आईपैड टेन जेन के लिए एक्स्ट्रा क्यों पे करें, तो यहाँ भी मार्जिनल गेन के लिए एक्स्ट्रा आठ से दस हजार क्यों पे करना जब हमारी जरूरत पंद्रह हजार में पूरी हो सकती है। यहाँ मैं ये नहीं बोलूंगी कि अब आप खुद डिसाइड कर लो, मेरा यहाँ क्लियर कंक्लूजन है कि अगर आप गेमर है एंड कंटेंट वॉचिंग के लिए टैब चाहिए मेनली, वो भी पच्चीस हजार की फिक्स प्राइस पर, तो Xiaomi Pad 6 बहुत अच्छा है। लेकिन टैब A9 Plus बहुत ही ज्यादा वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है किसी भी यूजर के लिए सोलह से सत्रह हजार की प्राइस पर।
जहां स्टोरेज बढ़ाने का ऑप्शन है, हेडफोन जैक है, बेटर सॉफ्टवेयर है और प्रोडक्टिविटी फीचर्स भी मिल जाते हैं। और ऐसा नहीं है कि प्रोडक्टिविटी पैड 6 पर बेकार है, यहाँ भी मल्टीटास्किंग कर सकते हैं और Xiaomi का पेन बाय ना करें तो यूनिवर्सल स्टाइलिश यहाँ भी यूज हो सकता है और कुछ लोग यूज भी करते होंगे। मेरा चैनल 10,000 सब्सक्राइबर के पास-पास पहुंच गया है और आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्दी से सब्सक्राइब करके 10,000 करवाओ। इस चैनल को मैं एक ऐसा चैनल बनाना चाहती हूँ जहां लोग ट्रस्ट कर सकें और वीडियो देखने पर उनको सच में यूजफुल इंफॉर्मेशन मिले। मेरे वीडियोस में एडिटिंग बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं होती है तो कुछ लोगों को शायद बोरिंग भी फील होता होगा, क्योंकि ज़्यादातर यूट्यूबर्स एंगेजमेंट के लिए वीडियो एडिटिंग पर ज़्यादा फोकस करते हैं। तो आप जैसे जेन्युइन व्यूअर्स एंड सब्सक्राइबर का सपोर्ट चाहिए। मुझे ऐसा भी लगता है कि कुछ मैं डेली वीडियोस अपलोड कर रही हूँ तो सब्सक्राइबर्स को नोटिफिकेशन ज़्यादा लगते होंगे। उनसे रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो आपके लिए यूजफुल नहीं है तो उसे मत देखना, लेकिन चैनल को अनसब्सक्राइब मत करना। बाकी मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगी चैनल पर अच्छा कंटेंट ही आए। थैंक यू सो मच यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। उसके बाद हमें यहाँ न्यू पेज ओपन करना है। फिर ये ऑटोमेटिकली इस वेबसाइट के लिंक का या फिर पूरे पेज को कॉपी करने का ऑप्शन देता है। जैसे ही हम यहाँ होल पेज को क्लिक करते हैं, यहाँ पूरा ही आर्टिकल कॉपी हो जाता है। ये article as it is notes में पेस्ट हो गया है। अब हम इसके ऊपर अपने पॉइंट्स भी लिख सकते हैं, इसे हाईलाइट भी कर सकते हैं।